जम्मो कश्मीर में चिनाब नदी पर बने दुनिया के सबसे उचे रेल ब्रिज से पहली बार ट्रेन को चलाया गया आठ कोच की ये मेमो ट्रेन संगलदान रेलवे स्टेशन से रियासी के बीच चालिस किलोमीटर लंबे रूट पर चालिस किलोमीटर प्रती घंटे के रफतार से दौली इसका ट्राइल सफल रहा अब जल्दी इस ब्रिज से CRS इंस्पेक्शन के बाद पेसेंजर ट्रेनों को चलाना शुरू कर दिया जाएगा लेकिन जिस तरह पिछले कुछ समय से जमो किश्मीर में आतंगवादी हमने बढ़े हैं उससे देखते हुए इस ब्रिज की सुरक्षा करना भी बड़ी चुनौती होगा दुनिया के इस सबसे उचे आइकॉनिक ब्रिज पर किसी भी संभावित आतंकी हमले को रुखने के लिए खूफिया एजेंसिया नजरे बनाई हुई है इस ब्रिज के बनने के साथ ही 24 घंटे और 7 दिन सिक्योरिटी सुनिश्चित कर दी गई है कोई भी बाहरी शक्स इस ब्रिज को पार करना तो दूर की बाद इसकी करीब तक भी नहीं जा सकता चिनाब ब्रिज की सुरक्षा में RPF, GRP, CRPF के अलावा जमू कश्मीर पुलिस के जवानों की तरनाती की गई है इसके अलावा स्थानिय लोगों की भी मदद दी जा रही है ताकि ब्रिज के आसपास अगर कोई संदिक्द शक्स दिक रहा हो या फिर आता जाता है तो इसकी सूचना समय रहते ही स्थानिय पुलिस को या फिर सुरक्षा बलों तक फोहच सके आपको बता दें कि पिछले साली पूरे जमू कश्मीर में रेल लाइन ट्रेने और रेल यात्रियों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए रिव्यू किया गया था यही नहीं जमो कश्मीर में बने रेल रूट्स, टानर्स और पुलों की सुरक्षा के लिए अलग से कुछ पोस्ट भी क्रेट किये गए है